मानकुली ए फोर्टी प्लस वसेस मीर स्पोर्ट्स भरोडी फोर्टी प्लस ये फोर्टी प्लस के मुकाबले आप होंगे दो बड़ी टीमें एक दुस्ते के सामने आप देखेंगे तो यहां से टॉस जीत के पहले वन्दे टॉस एंडिसाइट तो बैट प्लस सौतारबा मानकुली फोर्टी प्लस टीम ने टॉस जीता पहले फिल्डिंग करने का बल्ले बाजी करने का नोता लिया तो दोने टीम को हम शुब कामना देंगे विश्वाल्द बेस बोड़ टीम कैप्टेन चलो जल से जल फिल की रिशना करें हम पार मकाबला शुरू करें कियों वगत हमारे पास बहुत कम है आज आखरी रात और आखरी रात में पिरेग बार श्वर्गी कभी निर्मन क्रापी 2022 में सभी का स्वागत अरे जिमाली सही बंस अगमन जाले गने जिमाली सही बंस अगमन जाले गनी दधा अपले मनप पुरबक स्वागत तो फिर एक बाद सभी का स्वागत YouTube के माध्यम से जो भी दर्शक हमें जुड़े हैं उनका भी हम स्वागत करेंगे पहली गेन कवर पॉइंट के उपर बहतरीन बिल्डिंग एक के साथ तो रनसंग्या स्कोर बुड के उपर एक रन खाता कुलने में काम्याब रहे चाटा एरबम अनकुली A40 प्लस टीम तो इस मुकाबले के बाद मुकाबला रहेगा मुकाबले के बाद करेंगे तो चाटा एरबम अनकुली A40 प्लस बनाम मीर स्पोर्ट बरोडी 40 प्लस का ये मुकाबला है और इस मुकाबले के बाद करेंगे तो दोनों टीमें ताकतवत तगडी टीम है कल भी अद्धिक्ष ट्रॉपी में 40 प्लस के कही मुकाबले खेले थे 12 टीमों में से 3 क्रमां का आये थे पहले दूसरा तिसरा नंबर फर्स प्राइज शाहिद वसा टीम ने फर्स प्राइज उसके बाद कॉद्मों का इस्तेमाल गें जाएगी लंगन के तरब रन बनेगा डबल दो रन के साथ रन संक्या 4 रनों के उपर 40 प्लस की बात करेंगे तो आज पूरी राइगेट टाने में सभी जगह 40 प्लस खिलाडी एक बहतर क्रिकेट खिलते हैं कल भी बाराटी में अधिक्ष टॉपी में के लिए थी पहले प्राइज गावदी भी वसाथ टीम 40 प्लस ने उसके बाद मंगुरूल टीम 40 प्लस के थी और तीसरे नमबर पर उसाथ ने टीम अच्छा योगदान बड़ा क्रिकेट कहते हैं ना कि 40 उमर होने के बाद अभी भी क्रिकेट को जिवीत रखने का काम हिन सभी खिलाड़ों ने किया दाद देनी होंगी फिटनेस को बरकरा रखने के लिए यह अच्छा क्रिकेट गेंद बाज फिल्डिंग तोड़ी से मिस फिल्ड वहाँ पर रन बनेंगे फिर एक बार दो दो के साथ रनसंग के आगे बढ़ते हुँ भी छे रन बगेर विकेट के नुकसान पर इस मुकाबले के बाद और एक मुकाबला रहेगा शायद शेल के ब्रदर्स फोगाउ बनाम होम साही दाबा दानियों के बीश मुकाबला यह देखिए अज पैकर का भी खूश है संकेश केनी के चेहरे को पर मुस्कुराइड क्योंकि ओम साही दाबा दानियों टीम के तो ओनर है और उनका भी शुक्रा संतुश कोली दोनों मिलके उनने पैक किये स्ट्रीम को बहतरीन के केट है और इस बार बहतरीन शॉट एच चार देन थैंकि डीजे यौ लियान डीजे पैरी पैरी की नी उनका भी शुक्रियादा करना चाहिए क्योंकि लगातर आड दीन राथ उनका ये डीजे सिस्ट्रीम कल शायद तीन बजे भी डीजे संगीत दर्शकों ने सुना दर्शक थोड़े कमते हैं मगर डीजे संगीत उनके तरफ से जरूर सुनने मिला लियान डीजे पैरी का स्वागत है गिन बाजी की बात करेंगे रंसें का पीर एक बाद दोबल के लिए पलटे रनिंग बिट्वीन दविकेट अच्छी है पास में बनें बारा 40 प्लस खिलाड़ी खेल रहे कौन कहेगा क्योंकि पर गेंगे उपर दो दो रन निकाल रहे हैं कितनी फिटनेस है कालिराम को माली कालिराम माली चौंदध के उपर ओग अत्मों का इस्थमार पीर एक बार बड़ी शॉट आउपसाइट्वीन जाएंगी बान्डरीयन के बार कालिराम माली के बल्ले से इस वपर में दोच्यो के रंसें क्या पहला वर के बादा सुलार रन दन्यवादा योगेश नकेट्स ओठायर मानकुले संगसाधी बर्पुरा सुबेचे इदेट शेकर भाई शेक त्यानांतर स्वराज बिंदास पाटील सद्यापनविले तुने स्पर्देच लायव टेलिगास पाधात साहिल केनी अनी गनिजद केनी यहन्चे स्योच देखिल त्यानी कवत्तु केलिले तसेज एवन जोडिक खारबाव करन पाटील अनी दिपम पाटील यानिदिकेले चवतेरो मानकुले संगसाधी सुबेची दिले दन्यवाद सर्वांच सुर्गे कबीर निर्माल स्मुर्णी चश्कामादे मनप्रुवाक हार्दिक हार्दिक स्वगाद दन्यवाद उमेशेट मुकादाम योगेजी मात्रे नितरजन पाटील जैशेट अनी योगेजी दिवलीकार सरवांच मनपुर्वाक आर्दीक आर्दीक आबार दन्यवाद यहां से बात करेंगे पूगाओ बनाम दानियों कि बीच जो मकाबला होगा उसमें से टीम जाएगी सुपात्री में उसके बाद सेमी फानिल पाइनल फॉटी प्लस के मुकाबला इसके बाद और एक शायद पोडी प्लस का मुकाबला बाकि है और कालिका माता कालवार टीम जो मेगा फाइनल में प्रभेश कर चुकि पोटी प्लस की टीम ये सेमी पाने का मुगाबला है इसमें भी जीतने बली टीम जाएगी मेगा फाइनल में कृप ओर एप देख सहते क्रिस्टल ट्रॉपी आज मच्ट के सामने कपी चम्चमा तीभी अच अघरी राथ में आप अब देख सकते तीन वांक अधास चीज अबर के समाप्त होने के बाद 16 रन पहले उबर के लिए 7 मिनट वक्त गया, इस बात के उपर भी गौर करना पड़ेगा, ये गेन पीछे खेलना चाहते थे, बल्ला गेन का सही संपक नहीं, और गेन देखो ना, पीछे के तरफ से आगे की तरफ आई, सिली मिडॉप की रिजन में, कोई रन नहीं है, डाट बल की समाप्ती, प्रदीप पार्टिल गेन बाजी करें, 40 प्लस मास्टर है और, 40 प्लस मास्टर के हम बात करेंगे तो, अच्छी गेन बाजी, अच्छी बल्ले बाजी, अब तक तो, अच्छी बल्ले बाजी, इस बार गेन जाएगी ऑन में फिल्डर है मिड़ विकेट में शांदार फिल्डिंग तब तक वहां पर बनेंगे दो दो के साथ तीसे के लिए पलट ना चाहते हैं दो के साथ रंसंग के अठारा रेन बगेर विकेट के नुक्सान पर स्वर्गी कभीर निर्मल ट्रॉपी 2022 के माध्यम से 40 प्लस के टीमे भी उत्री मैदान के उपर जो दिन में 40 प्लस और रात में रेगुलर क्रिकेट आप सभी ने देखा मगर आज इन्हें भी मौका दिया कि सेमी पानल पानल के मुकाबले नाइट में खिलाएंगे बड़ी सोच जिग्यादा शुक्रियादा करना चाहिए सभी खिलाडियों न जाकर जिग्यादा काईशा शुक्रियादा करना चाहिए क्योंकि जिस से उनका सोच रहती हमेशा बड़ा योगदान रहता है क्रिकेट खिलाडियों किलिम पहले सिजन की बात करेंगे सरपंच ट्रॉपी आप सभी ने देखी जिग्यादा और उसके बाद आपने सवर्गि कबीर निर्मल ट्रॉपी 2021 देखा और ये 22 तीसरा परवा है मानकुली के मेदान के उपर पहले परवा में इस ग्राउंड की हालत और कुछ थी और दूसरे साल में और तीसरे साल में मानो पुरा पलेट बार वाइट गेन अमपार का इशारा होता हुआ एक की साथ रंसक्या 21 के उपर बहुत कुछ बदलाव इस प्रद्युगदा में आप देख सकते दो साल को छोड़के आप इस साल में बदलाव देख सकते जब एमपील हुई थी और उसी टाइम जिग्यादा ने कहा था कि जब न यानि की मैजिक बॉक्स बनाएंगे नाम यश्पाल माली लेजेंट आप मानकुली जिनके नाम का हम मैजिक बॉक्स अब तक नहीं बनाएंगे तब तक तोरला में नहीं रखेंगे और जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं यही तो है जिग्यादादा की पहचान वाट बाल और एक आएगा टेप की रंसंगे की बात करेंगे 22 रन ये मुकाबला की बात करेंगे तो भी चौटा हिरबा मानकोली 40 प्लस रंसंगे की बात करते तो अभी तक 22 रन सलामी भी ओपनिंग ब्लासर बात करेंगे बिंदास माली और काली राम माली बिंदास माली ने M.P.L में बहुत बड़ा क्रिकेट किला था आज भी वो याद है हमें बिंदास जदा बहतर क्रिलाडी भी है और M.P.L में बहुत बड़ा क्रिकेट इसी पीछ के उपर किला था वही सपना है उनका बेस गिनबाज के लिए नवाज आ गया था इने MPL हर साल दिवाली में होती और कदमों का इस्तेमाल जरू किया सिंगल बनेगा डबल के लिए पलटना चाहते हैं और दो रन असानी के साथ रनिंग बिट्विन दे विकेट भी बहतर है तीस्ते विकेट के लिए और रन आउट की तार पर अब लाटना पड़ेगा कालीराम माली बाक टू दे डगाउट जुनने पाज गेन में 14 की सांधर पारी के लिए वह बले बाज कालीराम बाक टू दे डगाउट दन्यवाद योगेश दन्यवाद सुभाज जी तरे सुर्गी कबिर निर्माल स्मुर्थी चश्का मदे आपला मनपुरुवा कार्दे शोगत तो गनेश सेट दमदर माली इनकी तरफ से हर चक्या के लिए अब मानकुली टीम के बले बाजों को सुने रहा मौका हर चक्या के लिए 500 रुपे के नाम और इनकी तरफ से भी हमें एक साइकल पुरस्कुत की गई है तीनों भाई के हम बात करेंगे तीनों भाई के तरफ से एक एक साइकल यानि कि तीन साइकल उन्होंने पुरस्कुत की गई है गनेश जी माली अगमन होतावा इस मंशियों पर सनमानियों राजन जी लोडा साब जिनका आगमन होतावा शवाजी जादाव साब इनके साथ में हम शुक्रियादा करेंगे आईए राजन जी लोडा अप मन्श के उपर आपका प्रतियुकिता के माद्यम से हम स्वागत करेंगे वेलकम, Most वेलकम राजन जी लोडा साब हमारे मन्श के उपर आचुक है हम स्वाकित करेंगे लोडा के डायरेक्टर राजेन जी लोडा आपँ देख सकते हमने स्क्रेंग के उपर दोस्तों यस प्रत्योगतर के लिए कि उनकी उपवशलिद है इनकी तरह से है और हमारे पुरी कमीटी के और से राजेन लोड़ा साहब आपका मनपुर्बग स्वागत करते हैं रंसागे की बात करेंगे चक्का आया चक्के के साथ और यह संपा सिगनल चेक करने का है यह सचेक करेंगे की यह गें चार है या फिर छे बहतर शॉट देखी ना कितनी ताकती इस टोक में और गेंद सीदे यहां से बल्लेबाद योगेश दल्वी के बल्ले से और गनेज जिमाली साथ इनकी तरफ से 500 रुपे का नाम हर बल्लेबाद को यह सुने रा मौका है कि हर चक्के के लिए रजन जी लोड़ा साथ आपके यह आपर आते ही चक्कों के साथ उनका स्वागत किया और उनके जानकरीर के लिए हम बताएंगे कि रजन जी यह मुकाबला 40 प्लस टीम हैं खेलरे मिदान के उपर चोटा एरबा मनकुली टीम जो आयोजक है इनकी टीम है इसके गाउं की टीम है जो बल्लेबाद ही कर रहे हैं और फिल्डिंग करने बाली टीम मेर स्पोर्ट्स बरोडी खेलरे मिदान 40 प्लस का क्रिकेट कितना बढ़िया है क्योंकि अब तक तो दूसरा उबर और दोबर के समाप्ति के बाद रन संक्या 32 बनी है चोटा एरबा मनकुली 40 प्लस टीम का टोटल 32 रन एक विकेट के नुकसान पर बहतरीन प्रत्युकिता दोस्तों हर साल की तरह इस साल भी बड़ इस बास्मेन बेस बालर के लिए और क्रिस्टल स्टॉपी आप देख सकते हैं सभी महमानों का पिर एक बार हम स्वागत करेंगे जिग्या ददा यानि कि हमारे गनीजी केनी साथ जने प्यार से जिग्या ददा कहते हैं और इनका सपना है कि हर खिलाडी को बड़ा प्यादा करेंगे रन संक्या 32 रन लास ओपन विकेट और इस प्रतिकदा को सक्सेस करने के पीछे साइल सेट केनियन के सुपूत रहें और पूर की उनकी कमेटी के हम बात करेंगे सभी का बड़ा योगदान रहा और आज इसी बज़े से ये बड़ी ट्रॉप्य आप देख रहे हैं स्क्रीन के उपर आप देख सकते लोडा के डारेक्टर राजन जी लोडा साब जिनके पांस वक्त बहुत कम होता हैं अगर आज इस प्रतिविदा के लिए उन्हेंने वक्त निकाला खास तर पर हमारे गनेजी की नहीं जी गया दादा इनके लिए उन्हेंने वक्त निकाला तो उनके वज़े से आज इनकी तरब से हम आपका शुक्रिया दा क करेंगे स्वागत करेंगे विए पी बॉक्स आप देख सकते हैं महमानों का यह मंच और महमान आप देख रहें मंच के उपर डॉन कैमेरे द्वारा यह लाइट टेलीकास जीटी सी ग्लोबल टेनिस करिकेट डॉट इन के माधियम से आठ दीन रात यह प्रतिविदा का एंटूब चानिल के उपर और विबंडी व्यवाग की बात करेंगे तो टीवी के उपर भी ट्रिपल एस चानिल द्वारा यह मुकाबला घर बैटे बैटे भी सभी दर्शक यह मुकाबला देख रहे हैं यास हमारे एड़ड़ेकेट सुनिल पाटिव साब बुर्दुल के माझी सरपन से हैं वो भी ये मुकाबला एंजाय कर रहे हैं और आमरे बुदुल के प्रवीनशेट पादिल ये भी ये मुकाबला एंजाय कर रहे हैं और उनकी तरफ से भी यहाँ पर इस प्रतियोगिदा को शुपकाम ना आई हैं तो एडवेकेट सुनित ददा पाटिल आपका भी हम शुक्रियादा करेंगे आपका हम स्वागत करेंगे यूटूब के माद्यम से वो भी हमें जुड़ चुके हैं एक बड़े हस्ती हैं रंसंक को जो स्क्रीन की उपर आप देख सकते हैं यूटूब के माद्यम से एडवेकेट सुनिल पाटिल माजी सरपन सबुर्दुल और प्रवीन शेट पाटिल बुर्दुल उद्योग पदी इनकी तरफ से भी शुपकामना है रजन जी लोड़ा आपको भी उन्होंने शुपकाम है वेजी है तो रंसेंग के बात करते हैं 40 प्लस टीम अब तक तो फुल स्कोर की बात करेंगे रंसेंग के 36 36 की उपर है मानकोली टीम और हमारे भालिगाओ की जो क्रिकेट की दर्दी है हमारे संदीब जी मडवी साहब जो प्रत्युकिता कहीं भी रहें तो हमेशा आते हैं यहाँ पी आए उनका स्वागत करेंगे स्क्रीन के ओपर आप देख सकते हैं पूरा इंटरनेशनल लूक इस ग्राउंड को दिया गया ग्रास कितनी बड़ी है आप देख सकते हरा बरा यह ग्राउंड गुलाबी थंडी में चाहता बहां मुकाबला और यह रन तो बनेगा एक डबल के लिए पलटना चाहेंगे शायद यह दो रन पूरे तीसरें के लिए पलटना चाहते थे और यह रन आउट नहीं हो सकता है क्योंकि यहां से रन बनेगे दो के साथ रन संग के आगे बढ़ती भी फिमपलास के हमारे विशाल जी मातरे और गंशाम भूईर यह भी मंच के उपर है उनका भी हम स्वागत करेंगे आईए मंच के उपर आपका स्वागत करेंगे हमारे साथ में सिनियर जिनका एक्स्प्रिंट बहुत सारा है हमारे सिद्धिक चे बाबे सर जो हमारे साथ हैं उनका भी हम स्वागत करेंगे इस वक्त मीर स्पोर्ट भरोडी को हमारे बाई की स्पॉंसर लेंडलोड भरोडी मौसम पाटिल ने हार्दिक शुपकाम नहीं दिये स्वागत है आपका और मैजिक बॉक्स में वो जोड़ी जो मारास्टा की सबसे फेमत जोड़ी है एवन जोड़ी निलेश पाटिल और शुकेट डाकी मैजिक बॉक्स से मैच का मज़ा ले रहे हैं आपका भी हार्दिक स्वागत थैंक यू कल भी सर गई रात याने की तकरीबन तीन बजे तक एवन जोड़ी मुगाबले को इंजॉय कर रहे थी क्रिकेट बहुत सारा पसंद करते हमेशा और जिनकी प्रतियुगीदा की बात करेंगे तो नमबर बन महाराश्यक ड़की सबसे नमबर बन प्रतियुगीदा जिनकी तरफ से होती है रन बनेंगे फिर एक बार पल्टे हैं तब तक यहाँ पर रन आउट का खत्रा बन सकता है विकेट बने और रन संक्या की बात करेंगे पुल स्कोर पहुँच चुका है 49 रन VIP बाउंक्स अब देख सकते हैं हमारे मंश्कों पर महमान ब्रान कैमेरे द्वारा पुरा लाइट टेली कास्ट जिटीसी ग्लोबल टेनिस क्रिकेट डॉट इन बेस कॉलिटी क्लिरिटी के साथ हमेशा लाइट टेली कास्ट देते हैं हर प्रतियुकिदा में और जिटीक्स के फाउंडर जलपेश भुईर भी यहाँ पर पहुंचें उनका भी हम स्वागत करेंगे तो ओवर नंबर की बात करते हैं यहां से तीसा ओवर है गेंदे हो चुकिए सुबर में चार और रन संक्या 49 रन इस सुबर की अभी भी दो गेंदे शेश है हर चके के लिए 500 और लगाता तीन मारेंगे तो 1500 रुपे दो मारेंगे तो हजार सचीन माली बंडू माली इनके तरफ से यस बंडू माली की तरफ से भी आपर सचीन को इनाम है पबंजी थले यह भी मुकाबला इंज्याइ करें उनसे बिंतिय के आईए मंच के उपर आपका भी हम स्वागत करेंगे आज आकरी रात है सर शायद महमाद नवाजी जादा होंगी मंज़ के उपर भड़ी अस्तियाब देख सकते लोडा के डायरेक्टर राजेन जी लोडा साब श्वांत स्वबाव हमेशा श्वांत स्वबाव से हर एक का दिल जितने का काम उनका रहता है उनका भी हम स्वागत करेंगे बंडो माली साहब आपकी तरह से हर्चके किले 500, 2 के लिए 1000, 3 के लिए 1500 ये हो इसकता है क्योंकि एक किले 500 हैं तो 2 के लिए 1000 होंगे ही और 3 के लिए 1500 ये सीधी साधी बात हैं बंडो जुमाली उनकी तरह से भी इनाम है कापी खुश है साभी दर्शक क्योंकि फोटी प्लस खिलाडी जब खेलते तो और शाहिद आज बात करेंगे लपेश ना तो फोटी प्लस टीम भी बेहतर क्रिकेट खेलती है भी राजन जी लोडा साभ भी इस मुकामले को गौर से देख रहे कि फोटी प्लस खिलाडी भी इतना बड़ा क्रिकेट खेल सकते है और ये विकेट ज़रूर बन सकती है येस नौट आउट ये सॉरी राण संके की बात करेंगे पुल स्कूर चेक ये मुख्या व्यास्पित आउर आणिक मानने बर उपसेत आहेत या संपुल्ण परिसराचा रंगरूप नक्षा बदलावन्याचा काम जानी के लिला सन्मान्य राजन जी लोडा साभ डारेक्टर ओफ लोडा डेवरपर्स ये परिसरा मदे री डेवलप मेंट आसो कि वा मानकोली सुरही वेड़े बरोडी परिसराच सर्वात मोटा प्रोजेक्ट जान्चा मद्यमत उन इथे आनलागे लिलाए जोरदा टाला मित्रनों या वेक्तिमत वसाथी राजन जी लोडा साहिप संचालक आहेत लोडा डेवलेपर्स ये यांचा शुबसन मान मुक्य कि वा मानकोली चे माजी सर्पंच जी गया दादा केनी मंजेज गनेश जादा केनी आपन अपलेया शुबास ते शिवाजी जादाव कॉडिनेटर आफ लोडा डेवलेपर्स येंचा मुक्य वा मान कराईचा है हाँ परिसर मित्रणो पुर्वी जसा होता त्याप एक शाफार वेगा आपलेया पहला मेतो करनी या परिसरा मदे उन्च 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 इमाराती आपन पातो आणि त्या सर्वा गोश्टिंचा करतर श्रेय आश्यल क्रेडिट असेल जे प्रोजेक्ट साइज त्यांचा ए यूण इथे मुख्यव एस्पिट और शुबसंन मान के ला जाता है या क्रिडानागरी मदे उपस्तीत विशाल जी किसन महत्रे उद्धो जोग पिंप्रा सापना स्विनन ते मुख्यव एस्पिट और यूण स्थाना पन्नवा या दूनी मान्ने परांच उमित्राणो उन्तालीस तेरा पाइंट जिरो जिरो क्योंसत बरकरार रखते हैं चौटा एर्बा मनकुली फोटी प्लस टीम की टोटल उन्तालीस रन क्रिकेट खेल नहीं बच्चों का इसमें पसीना निकलता है चच्चों का और आज फोटी प्लस का बड़ा क्रिकेट आप मैदान के उपर इंजॉई कर रहे हैं सभी का पिर एक बाद स्वागत और ये चौता अंती मोवर पहली गेन लॉप किया गेन तो हवा में फिल्डर है बनेंगे दर्शक और इसमार गेन जब तक फिल्डो तब तक यहाँ पर रन बने दो रन रनिंग बिविन दबीकेट कापी बहतरी नहीं और दो के साथ रन संक्या की बात करेंगे एक तालीस रन कितना बड़ा नजरी आप देखेंगे आलो या कृड़ा सोन्या मधे आत्ताच उपस्तित राहे लेले लोडा डेवलोपर्परश चे डारेक्टर राजन जी लोडा साहिब त्यास बरूब शिवाजी जादव साहिब यास पर्देत अपना आलाग अनी अपला अपना निरोब गेत आहात पुरचा और शे निशित अपली उपस्तित राहे लेले लेज़ा बड़ा शुक्रिया राजन जी लोडा साहब आपका हम शुक्रिया दा करेंगे बड़े हस्ती दोस्तों हमेशा मुस्कुराट उनके चेहरे के उपर होती है और बस दिल जितने का काम करते हैं फिर एक बार उनका शुक्रिया दा करेंगे रन संक्या की बात करेंगे तो फुल स्कोर पहुंच चुका है 43 रन 47 रन विक्टो की बात करेंगे तो केवल दो विक्टे गवाई है चोटा इरबा मनकुली टीम के इन खिलाडियोंने दो विक्टो की बात करते हैं बिंदास माली जिन की पारी की बात करेंगे तेरा रन और साथ साथ कलीरम माली जिनने 14 की पारी के लिए सायद मैं कहूंगा कि पहले पावर प्रे में शुर्बात बहतर कीती कलिरम माली ने और जिससे बहतर शुर्बात के लिए और बिंदास माली ये दोनों बल्लेबास ताकत के साथ खेलेते हैं अब तक तो 43 रन 43 रन लॉसप टुबिकेट गिन बाता है यार ओ बैतरी शॉट गेंज आएगी सीधे बाउंडरी लाइन के बार 6 रन स्क्रीन के उपर आप नजारा देख सकते हैं सर्या किस तरह से कितनी खुबसूरत लाइट एलिकास रन संक्या 49 रन चौता अबर जा रही है 49 रन मानकुली टीम की टूटल है चौता अरबा मानकुली 40 प्लस टीम खेर रही है मिदान के उपर रन संक्या हुई है 49 रन दो वीटों के नुक्सान पर याने की योगेश की बात करेंगे योगेश ने 6 में बनाए 19 ताबर तो बल्ले बाजी पहले आते ही योगेश दल्वी ने चक्के के साथ शुरुबात की और इस बार इस गेनबात का भी स्वागत किया मानो चक्के के साथ अगला मुकाबला पोगाओ बनाम दानियो के बीश होगा सेलके ब्रेदर्स पोगाओ और ओमसाई डाबा दानियो के बीश अगला मुकाबला यह दोनों कप्तान बैतरीन गेन फिर एक बार गेन ऑन साइट में गेन जाएगी जब तक गेन को फिल्ड करे तब तक यहाँ पर रन बने दो तीसर रन के लिए पल्लट ना चाहते थे रन नहीं बनेगी के बल दो के साथ रन संग क्या पहुँची है 50 अप याने की रन संग क्या चौटा हिरबा मानकोली पोटी प्लस 51 रन एक का बन रन 50 बन रन टोटल स्कोर बन चुका है चौटा हिरबा मानकोली फोटी प्लस टीम सेमी पानल अभी भी दो गेंदे शेश हैं लास्ट उबर के और सेमी पानल टू ख्याड रोन केम के आँख से नजारा दिखाया जा रहा था जी टी सी बिक बॉस ऑफ टेलिकास और मिस्टर जी टी सी हमारे साथ हैं जलपेश भूयर वेलकम तो गेंद बाद तैयार ओ बहतरीन फिर एक बार अच्छी गेंद थी उतनी अच्छी शोट और जब तक गेंद को फिल्ड करे दो रन फिर एक रनिंग बिट्विन दविकेट बहुत बढ़ी है सर क्योंकि दोनों के बीच देखिए न कितनी अच्छी रनिंग एक कालिंग कापी महत्व पुर्ण रहती हैं जब दो बल्ले बाद पीच के उपर होते हैं तो दोनों के बीच कॉलिंग महत्पर पुर्ण रहेती हैं और भई कॉलिंग हुई और अब तक तो पहली गेन से लेकर ये चौते ओवर की पाच्वी गेन तक बहतरी इन प्रदर्शन रहा और अब तक टीम की टोटल की बात करेंगे 53 रन त्रेपन रन बन चुक है अब आकरी ओवर की आकरी गेन साप में बना 21 साथ गेन दे 21 मस्कुरा देके ना साहिल केनी की चहरे की उपर स्क्रीन की उपर शरत जे केनी भी कापी मुस्कुरात है वे शरिट चाचू और यह आकरी गेन बड़ा शाट फिर एक बार ऑन साइट में फिल्डर है तैनाद जब तक गेन को फिल करेंगे फिल एक बार तेजिक के साथ दो रन और यह तीसरी रन शाइद हमपायर का डिसीजन आएगा दो रन यहाज क्योंकि गेन जब फिकने के बाद बल्ले बास के शरीर पर टकराई और उसके वज़े संपार ने कहां कि या से किबल दो ही रन बनेंगे दो के साथ यहाँ पर टीम चोटा एरबा मानकुली 40 प्लस तीम की टोटल की बात करेंगे चोटा एरबा मानकुली 40 प्लस ए जिनकी टोटल बनी है 55 रन और अब 56 रोन का टारगेट होगा तीम के सामने यानि की बरोडी टीम के सामने 56 का टारगेट और यह टारगेट किस सरे से हासिल करेंगे या पिर मानकुली टीम के गिनबाद दिने रोकेंगे हम कॉमेंटर बाक्स में परिवत्तन जरूर करेंगे और आएंगे पिर एक बार हमारे साथ में जुडने के लिए सिद्धिक जी भावे सार पिशे जा धन्यवाद सिद्धिक सार मान्यवर कक्षा मदे अपान मान्यवरंच शुबस सनमान गेतो है हमके मानकुली गाउचे नामांकी दुद्धो जाक और तिनी बंदू आज हमके व्यास्पिटवर्थी मुख्य उपसिदैत गनिजदात दामोदर माली चंदरकंदात दामोदर माली जयनता दामोदर माली मानकुली गाउचे उद्धो जाक यहन्चा शाही सोगस सनमान साहील केनी और प्रिम्नात माली जयन्चे शुबस ते केला दाहिल नक्किचे स्पर्दे साड़ी अमाला तेंचे वड़ों तेन अकर्चे साइकल इते पॉंसर करने दालीले साहील केनी अचे शुबस ते आज सोगस सनमान इते संपन्न केला दोई अग्दी त्री मूर्ती गनेच्दा दा माली चंद्रकंदा दा माली जयन्चा माली यह तीन बंदू आज हम चो मुख्य वैस्पीट वर्ते आए थानि आज परदे साथी नकेज आमाला देनी तीन साइकल यह ते पॉंसर के लियत कासकर रूं सुर्टी ब्लस तीचे शांगला दुरुष्य आपला पायला मिलते दन्यवाद तीनी माली ब्रदर्स अपला गनी से दा किने नी साहील किने एंचे वतीन कुप कुप आबार धन्यवाद शिलके बर्दस पोगाओं के कैप्टन और ओम साही दाबा धनियू के कैप्टन तुरंत ही आपको टॉस बॉक्स से रिपोर्ट करना है यह दिखिए ट्रोन केम के मद्दम से दिखाया जा रहा है मनकोली का है श्री गुरुदत सौटा इर्वा मनकोली किर्केट ग्राउंड यह वी एपी डाइस आगे हम चल रहे हैं मैजिक बॉक्स की तरफ जहां पर एवन जोडी बैठी भी है महरास्ट्रा की एवन जोडी निलेश पाटिल शुकेट डाकी चान पर पहला कदम किसने रखा लोग बता देंगे लोग बता देंगे पहला टीवी किसने इंवेंट किया तो लोग यह भी बता देंगे कि पहले बाई को का मेला किर्केट में किसने रखा सभी को बताए यह देखे मैजिक बॉक्स में एवन जोडी दन्यवाद सिदिक बावे सर तर मान्यवर कक्षे मोदे साहील केनी येंचे मामा स्री पिंपलास गाउचे नामांकी दुद्धो जाक विशाल किसन मात्रे ये उपसी देद अनि नके साहील केनी येंचे शुबास ते तेन्चे मामा स्री यांचा शुब सनमान इते केला जटोई विशाल, किसन, मत्रे, पिमपलास गाउचे नामांकी दुद्धोजाग सहील कीने यांचे मामा स्री हैत नकेश तेदांतर आपाना पिमपलास ग्राम पंचे माजी उपसरपंच अने भिवन्दी तालुका निव फोटी बलास संगटनेचे सनमानी या कजिंदार गंचमची भोईर यांचे देखेला शुब सनमान करतोई सहील केनी यांचे शुबास ते आतिती देव भव प्रतेक मन्यवराच शुब सनमान या वेस्पेटावरती केला शुबास तोई नितेश पाटील उतकुष्ट डेकोरेटार बादवर गावचे अनि जैश पाटील दोनी मान्यवरेनी वेस्पेटावरती है जैश पाटील अनि नितेश पाटील धन्यवाद स्वर्गी कभिरी निर्मास मुट्टी जैशक आणि या चशकातील अटवा दिवस आणि अटवी रजुनी मित्रनों आपन एंज्वाई करता हाथ या नंतर नानेपे केली जाईल, नानेपे कक्षा मदे आपन निचीतस विननत करुईया काही माननेबर अन्ना वे अस्पिटोर आनेक माननेबर उपस्तित आए त्यापे की गनेज्जी माली, गन्षामची भोईर, विशाल्जी मात्रे अपनास विननती आए अपन नानेपे के सदिया या नंतर्चा सम्णा मित्रनों पोगाव आनि धानिव श्वाट्या प्रदर्स पोगाव, ओम साही धाबा धानिव या दोन संगांदर में या नानेपे कापन संपड़न करना रहोत सुपर सिक्स साहा सामना मित्रनों अतिश महत्वाचा सामना आहे गन्शाम जी भोईर, विशाल्जी मात्रे अणि गनिश दादा माई माजा बरुबर जोल्ले केलेले आहेत त्यास बरुबर विरंतिया सेल या गावचे एशेश्वी उद्ध्योजाक जैंताजी माई साहब आपनी ही नानेपे की कक्षा मदे रिपोर्ट करेचे मित्रन आपना होत स्वर्गी है धीरज बाबु पाटील नानेपे की कक्षा मदे अनि तुमी पाटाथ स्वर्गी है कबिर निर्मल स्मुतिचे शक 2022 सहे दिमागदार परव या नंतर सुपर 60 लड़त अतिश महतवची लड़त दोन संगनेक माज़ बरुबर आहे शर्कया ब्रदर्स पोगाव संगाचे संगनेक अनि तास बरुबर ओम साही दाबा धानिव संगाचे संगनेक कॉल कोना चासेल शर्कया ब्रदर्स पोगाव कबिर निर्मल नानेपेक जिंकले लिया स्वर्गी कबिर निर्मल मानिवर अनमी नंतिये मुख्या व्यास्पिटा उर्जवन अपन स्थानपनवा या व्यास्पिटा ची शोबा अपन रुद्धिंगत करा इनिंग प्रेक आहे अगदी शॉर्ट उपिनियन निशितस अपन गेनाचा प्रेतन करुए नानेपेक शर्कया ब्रदर्स पोगाव संगाचा संगनेक ने जिंकले लिया आहे खरतर सुपर सिक्सी लड़ता है अतिश्य महत्वाची लड़ता है या गोदर चांगला केले तुमी केलेला आहे आणी इस परदा एक नाइट सपरदेतील अग्र गन्या अग्र मानंकी दाश्या पत्दतीची सपरदा है या पूजिशनला खरतर फार मोटर दड़पन असत और या दड़पन चा वेई नानिफिक जिंकले अंतर निर्धारी चार शटकां सटी तुमसा निर्णे काया सेल शत्रक्षन करन्याचा निर्णाय संपोर समोर्चा संग पालगर विबागातिलेक मात्तबर संग आहे जा मदे करतर अपन विश्वना जादव सरका फोलंदास गोलंदास पात्वाए अणि इताजी कामगिरी अत्ताच हांगामा मदे सरस राईलीले आहे अशाब एक शत्रक्षन करन्याचा तुमसा निर्णाय आहे करतर विश्वना जादव अणि इतार अजू नहीं काही दिगज क्यादू एंचा विरोधात गोलंदाजी करत अस्ताना खास काही रन्नीती विश्वनाचा विरोधात असिल्का अशाब नहीं ग्राउड वाले वते निपर ते गनी शमवर टक्ष्वे बोले भार दूरुवरुन प्रवसकरून तुमी घरतर आलेले आहात यास पर दे मदे आगो दर करतर भार चांगली कामगिरी दुम जी रहे लेलेले या श्टेजला अल्यान अंतर तुम्चा टीम सथ काई महत्वचा संदेश तुम्चा हेका? जो पोगाव संगाचा संगने कने और इतनी प्रतमता क्षत्रक्षन करना तरनी रिने के तला दन्यवाद जाविया समयल चुन को क्षा मदे दन्यवाद सुनिल शिलके दोस्तों लोट चलते है इस मैच के तरफ पैली गेंद बिंदास माली की हुक कर दिया है और गें निकल कही है नॉन इस्टॉप बॉंडरी के बाहर चारन चौके से खाता को लाए मीरी स्पोर्ट बरोडी न्यू फॉर्टी प्लस का ये न्यू फॉर्टी प्लस का महा संग्राम है जिसके अद्देक्ष हैं परताफ सेट संस्तापक अद्देक्ष परताफ सेट पाटे चारन मीरी स्पोर्ट्स को इस वक्त लेंड लॉट आप भरोडी मौसम पाटिन ने अर्दिक शुपकामना दिये इस बीचे गेंद स्विंग कर दिया है क्या खिलारी नहीं वहाँ पर गेंड वेकेंड एरिया में जाती भी चारन गोल्डी किर्केट इसलिए कहा जाता है जुना ते सोना क्या शिर्वात किये बैट्समेन भारी बड़कम बैट्समेन सुनिल पाटिन ने करारा जवाब यहां मिलता हुआ सौटा इर्वा मनकुली एक हो दो गिंदों में दो चौक्या हैं पुली स्कोर आठरन सौटा इर्वा मनकुली अगर इस मैच को जीती है तो गनेज दामदर माली चंद्रकान दामदर माली और जैना दामदर माली की तरफ से पांच हजार इस बीचे गहन फिर खेला है कि अपमे चौकों के आट्रिक जैनता दामदर माली गनेश दामदर माली और चंद्रकान दामदर माली सौटा इर्वा मनकुली अगर इस मैच को जीती है तो पांच हजार का उनकी तरफ से इनाम देया जाएंगा लेकिन मीरी स्पोर्ट के भी इरादे काफी खतरनाग ये लोग नीमबू खाके आए नहीं है ये अपोजिशन के दाथ खटे कर रहे हैं आँकों में आखे डाल कर बारा रन बिना किसी भी केट के मौसम है सुवाना और हर कोई है लेट कबीर निर्मल मेमोरियल कप का दीवाना स्वागत है आप सभी का गेंद बाजी कर रहे हैं इस वक्त बिन्दास माली लेकिन उनके सामने बिन्दास बल्ले बाजी कर रहे है सुनिल पाठिल चार वर में चपन का लक्ष रखा है इस मैच की विजए तर्टिम फाइनल के लिंगी बिन्दास सुनिल को फिर मोड़ा उनसाइड में फिर गेंद निकल रही है चार रन चार पे चार क्या बल्ले बाजी हो रहे है चौको की ज़री लगा दिये तकड़े बेट्समेन मजबूत काटी के बेट्समेन सुनिल पाठिल ने इसको रागे बरता हुआ सोला पे पहुंचा है सोला रन बिना किसी विकेट के चार पे चार चौके लगे हैं तो खलबली मच गई है ये खलबली देर रात तक मचती रहेंगी बने रही हमारे साथ विजे भूईर ने एलान किया है छे गिंदों में अगर छे चौके लगाते हैं तो छे आजार रुपे बरोडी के प्रतम नागडिक सरपंच विजे भूईर साप एवन जोड़ी की तरफ निशाना है एवन जोड़ी मैजिक बॉक्स में मरास्रा की फिर से खेला है पाँच पे पाँच यस क्या शौट खेला है हुक चार रन पाँच पे पाँच जोगे बिंदास माली इस वक्त प्रेशर में आचुके हैं बिंदास माली इन टुमेंडस अंडर प्रेशर छे अधार का इनाम है सरपंच वरोडी के प्रतम नागरिक विजेव वहिर साप की तरफ से एक लगा दो छे कमा लो मूट तो खतरनाक लग रहा है बिंदास माली सुनिल पाटिल के लिए ओ बज़ क्या एक वर क्या पॉजेटिव रिप्ला यहां पर मीड स्पोर्ट भरोडी 40 प्लस का कुल मिलाकर बीसरन कोई विकेट निंग दन्यवाद सिदिक सर अपन मन्नेवर कक्षे मदे मन्नेवरंच शुबस सनमान गितोई जोशी इलिवन बादवर संगा चे उतकृष्ट केलाडू सचीन जी नाई यहन शुबस सनमान प्रिम्नाजी मालियांच शुबस से केला जतोई जोशे इलिवन बादवार 40 प्लस संगाचे कुत्कृष्ट क्रिकेडर सचिंजी नाइक त्यांचे समय वेत जै कालिकमाता कालवार संगाचे संगनाइक इस्टिरक्षेक संभाजी मत्रे सिद्धी ट्रांसवोर्ट चे मालाक संभाजी मत्रे नदे केला संभाजी मत्रे सिद्धी ट्रांसवोर्ट चे मालाक तेनन तर नितेश पति उतकृष्ट डेकोरेटर अग्री मोस्थव सोनले तेपान तेनस उतकृष्ट डेकोरेटर पादोई, विश्वोव मत्रेश अग्री मोस्थव और नियेक नमांकेत उद्धोजाक नितेज पादेल यह नदे के लिए सपर्देज मादेमातों निते सर्मानीत के लिए दो धन्यवाद धन्यवाद होटो सिदीग बावी सर धन्यवाद काली राम केनी साथ आपको एक मिनट हमारे ऐसे जूर जाना है और ओभी माईक के साथ प्रेशर बिल्ड अप हो गया है सौटा इर्वा मनकुली एक के सामने शायद आज मीरी स्पोर्ट भरोडी भी तै करके आई है इलाका तुमारा और धमा का हमारा पहली गेन बहुत बढ़िया गेन चैना मेन चैना मेन से शिर्वात की बीट किया हुआँ पर रीपले में हम देखना चाहेंगे योगेश हाथों में मट्टी वट्टी लगा के तैयार होते हुए ये देखिए चैना मेन थी इस मर्दबाद ट्राइब के आए बहुत ही खुब सूरत था शौट गैप में जा रही है पेड़ों से रोका है वहाँ पर डिप में इस बीच तीसरे की कॉल हाना चर रही है दो रन पूरे की है सुरही के बहुत ही स्टाइलिश बैट्समेन विनोत पाटिल ने इस वक्त मीरी स्पोर्स को अल्दे बेस कहा है इस्पेशली सुनिल पाटिल को 22 पे पहुंचा है स्कोर गोल्डी किर्केट इसका मज़ा ही अलग रहता है जुना ते सोना आप नए चाबल पका के खाई और पुराने चाबल बहुत फ़रक रहेंगा और यहीं वो किर्केटर है जिनकी वज़ा से आज किर्केट जिन्दा है सेलूट है गोल्डी किर्केट को न्यू फॉर्टी प्लस के संस्तापक अदेख्ष परकास्ट पातिल साव है मास्टर फॉर्टी न्यू फॉर्टी रेगुलर फॉर्टी और सबसे बड़ी बात है कि फॉर्टी प्लस में 128 टीम है इसका मतलब है कि हर गाओं खेर रहा है इस मर्दबा देखना है क्या कुछ हुआ है डॉट गेन अच्छी बोलिंग करें योगेश दल्वी योगेश दल्वी एज लगा है लेकिन सीधा शॉट वाइडिश धर्मेन पे गया है एक रन इसको रागेश रखता हुआ मीरी स्पोर्ट परोडी 40 प्लस का तीवीस रन और कोई विकेट नहीं चौदा गेंदे 33 रन पहले वर में काफी धमा का किया सुनिल पाटिल ने सामना करें योगेश मढवी का आप देखरें मौसम में मस्ताना हर कोई है लेट कबिर निर्मल मेमोरियल कप का दीवाना बने रही है हमारे साथ अगला मुकाबला हाई उल्टेज मैच शिलके बर्दर्स दो दो हाथ ले रही है ओम सहे धाबा धानू से ओम सहे धाबा इसको रहे तीवीज योगेश योगेश की गेन निकल के मारने की कोशिश वाइट 40 प्लस के एक और मशूर किरकेटर पशू करेवली से बेस्ट आफ आल दी बेस्ट कहते वे भडोडी को योगेश मडवी ने इस वर में रनों पे रोक लगाई है 14 गेंदे 32 रन ये मुकाबला गुल खिलाएंगा योगेश मडवी आज धुन काफी दीख रहे है फॉक फिर आफ इस्टाम के बाहर फिर वाइट एक रन और आता हुआ इसकोर में इसकोर आगे बरता हुआ पहुचा है 25 रन 25 योगेश मडवी आज साफ आप टेलिवीजिन सेट पे भी देख सकते हैं फॉक इसमादबा के अंदर लगी और पहला जटका लगा यहां पे रनाउट हो के गए बैट्समें प्रेम नाथ भूर तेरा के हिंदो में एकतीस रंच है यह 13 बोल्स और 31 नेटिंग तो विक्त्री काली राम केनीज आप आपको एक मिन्ट कॉमेंटरी में आना है वो भी माइक लेकर तेरा गेंदे और 31 रंच गिन्ट बाजी करें योगेश मडवी अभी तक बहुत ही जबर्दस गिन्ट बाजी कियें उन्होंने योगेश दल्वी लेफ्ट आम राउंडी स्टम्स कट किया है गेंद शॉट थर्मेन पे बढ़िया फिल्डिंग लेकिन रंपूरा दोवर की समाप्ती रंबने मीरि स्पोर्ट बरोडी 40 प्लस के 26 और बचेवे दोवर में 30 रंच चाहिए दोवर में 30 रंच चाहिए बारा गेंदों में 30 रंच वो भी ये मकाबला इंजाए कर रहे हैं और हमरे बुर्दुल के प्रवीन सिप पाडिल ये भी ये मकाबला इंजाए कर रहे हैं और उनकी तरफ से भी बारा गेंदों में 30 रंच चाहिए स्वागत है आप सभी का देखिए मुझे लग रहा है फॉक चर रहा है कोई पूछेंगा कि मानकोली में क्या चर रहा है तो मानकोली में चर रहा है लेट कभीर निर्मल मेमोरियल कप फिर पूछेंगा तो मैं कहूंगा मानकोली में फॉक चर रहा है थोड़ा समय में सहयोग करें प्लीज अम्पायर भी ओन कर रहे हैं यास पहली ओफिचल ओफिचल ओनिंग समय के लिए बारा बजे तक हमें तमाम मैचे स्खत्म करने है सारे बारा तक बारा के हैंदे तीस रन अगला मुकाबला हाई वल्टेज मैच वोगाम वन दे टॉस एन इन्वाइट ओम साही धाबा धानियू बैट फर्स्ट देखना है कि हाथ बीत पूरी तड़ा से घुमा दिया है गेंदबाज नहीं गेंदबाजी के लिए सत्यवान सत्यवान क्योंके सरनेम में बहुत दम रहता है पहली गेंद जड में थी ड्राइब के आउट फिल में एक रन बना दूसरे के लिए दोड लगाएं और अमपाइर चले तीसरे अमपाइर की तरफ ये बड़ा लॉस हो सकता है क्योंके सुनिल पाटिल का जो कलेंजा है वो अब आलक में आ गया है तीसरे अमपाइर को जब पूछा जाता है तो लगबख ये वहीं जज्जमेंट होता है जो जज्जमेंट आखिर करा जाता है जिस तरह केसे इसका फैसला सुप्रीम कोट में अंतीम होता है तीसरे अमपाइर को ये सोपा गया है तीसरे अंपायर हमारे यंग हमन शिर्टी यास इस आउट बड़ी विकेट सुनील पाटिल निराज कदमों से बहुत बड़िया बल्ले बजी के बाद आउट हुए देखिए होने के बाद निराज होना काली राम मानों ऐसा है एक बार दूद से दही बन गया तो फिर दही से दूद नहीं बनता है वेलकाम सुस्वगदम मानकुली ग्रामपांचा थिते उपसित होते सर्वन्चा मनपुर्व कार्दिक स्वगत विदमान सर्वन्चा सवगवती किरन अरेश मली उपसर पंचा जैश्री रजनिकार मली माजी सर्वन्चा अर्विन मली ग्रामपांच सदेश्या नम्रता देवनन मली माजी सर्वन्चा अर्शदा अर्विन मली माजी उपसरपन चा शरमिला इश्पाल माली माजी सरपन चा सवीता शरत केनी जन नंतर हमचा गनेज़दा केनी मातो शरी केंदरभाई सदनन केनी या मन्यवरंच या मुख्य मंचावर शुबाग मंदले सरपन चा मन पुर्वाग आर्दीक, आर्दीक स्वागत उनतीस रन हो चुके हैं दो विक्ठो के नुकसान पे 29 फॉर्दी लॉस अफ टू विकेट्स मनकुली कि रम बंचाथ कि हमाम तमाम हमारी वो मैला हैं जो माजी आजी सरपन चार उप सरपन रह चुकी है सभी का अर्दीक स्वागत है जगे थी थी पंच के आवा में एक रन बना गेंटीप कवर में कही है दो रन बना लिये बैट्समेन ने मीडी स्पोर्ट बढोडी का स्कोर आगे बरता हुआ 29 31 रन 10 गेंदे और यहां से कितने रन चाहिए 9 गेंदों में 25 रन 9 बोस 25 रन अभी भी मुकामले में बहुत जाने कहते हैं सास है तो आस है आफिस टाम के बार वाइड एक रन और आता हुआ 32 पे पहुंचा है मीरी स्पोर्ट बढोडी 40 प्लस का स्कोर साहिल केने आज बहुत ही अलग अंदाज में संकेत केने भी अलग अंदाज में प्रेमनात माली ब्लैक में आ गए है और महरास्टर की एवन जोड़ी मैजिक बॉक्स में उच्छा दिया है आस्मानी टोला लेकिन क्या छूटा गजब की फिल्डिंग लग रहा है कि मानकोली वालों ने भी कह दिया है इला का भी हमारा और धमा का भी हमारा अच्छा शौट था एका एक पिक्चर में आगे खिलारी इसको रागे बरता हुआ पहुंचा है 32 33 आट गिंदों में 23 रन एक ही चारा रह गया है डू और डाए करो या मरो रवी नाइक ने भी दोनों टीमों को अल्दबेस का है 40 प्लस के बहुत अच्छे किर्गेटर कारिवली के और खासतों से स्क्वाइर कट बहुत अच्छी लगाते थे 33 रन दो विकेट आट गिंदे 23 रन जड में गें खोट के निकाला एक रन साथ गिंदे और 22 रन अलाके ये कारणा मारेगूलर किरामीन किर्केट में वाकलन ने अंजाम दिया गल देर रात राइट आम ओवर दी स्टाम जा रहे हैं इस मारत अब आप बैक फूट पे गए हैं फोर्स किया गे इनको और गेन निकल गई है छे रन वटाई स्टोक एक वण में कितने चाहिए है अलपेश सोला रन मैज बन गया है मीर स्पोर्ट परोडी का पलट वार दन्यवाद सिद्धिक सर दापोडे ग्राम पंचे चे माजी सर्पंच और विद्यमान सदश वीर तानाजी दापोडे संगा चे संगनेक चिंतमान रामकुष्ण पाडील यानि गनेश दद केनी यास परदेल सुबेच्चि दिल्या यास परदेल सुबेच्च दिल्या दन्यवाद चिंतमान पाडील सुर्गियो कबेर निर्माल समुर्थी चश्का मदे आपला मनपुरवा एक और और जीतने के लिए रंच चाहिए 16 क्या मुकाबला चर रहा है गुल्डी किर्केट का आप देखने मौसम में मस्ताना हर कोई है लेट निर्मल मेमोरियल कप का दीवाना इसको रहे इस वक्त एक वर्ण में 16 रन और चाहिए 16 निदिंग टुविक्ट्री इन वन ओवर आगे हमारे प्यारी केनी और अज़ेस्मेंट सूपब 40 रन दो विकेट 6 गेंदे 16 रन मीरी स्पोर्ट परोटी के सामने एकी रास्ता डू ओर डाए करो या मरो गेंद बाजी में किसको लगाया गया है इस वक्त आखरी होड़ में अभिनाश देखिए पहले ही आपको बता दिया गया था कि अगर गेंद नहीं मिली तो फिर आपको नहीं गेंद दी जाएंगे पुरानी के नहीं है देखिए पाँच अज़ार रुपे का इनाम रखा है गनेश दामोधर माली, चंदरकांत दामोधर माली और जेंता दामोधर माली ने एक वीरा चोटा इर्वा मन कुली एक के लिए अगर इस मैच को जीती है तो छे गिंदों में सोला रन गिंद बाजी के लिए अमिनाश माली सामना करेंगे उनका बैट्समेन परकाश भगत अमिनाश परकाश को पंच किया है बहुत ही खुबसूर्थी के साथ गेन एक्ष्ट्रा कवर में दो रन बना लिए बैट्समेन ने मैच में गर्मी आती भी बाज गेंदे चाओदा रन दीरे दीरे ये मुकाबला थ्रिलिंग क्लामेक्स की तरफ बढ़ रहा है गोल्डी किर्केट सुनेरा किर्केट पुराने चावलों का किर्केट इससे नहीं देखा तो क्या देखा पांच गेंदे चाओदा रन अलाके न्यू फॉर्टी प्लस में एक कप की वीजे था सिद्धी मिनाएक है दो कप की वीजे था कारी वली है और मेरे कहले से दो कप की वीजे था काले रहे कालवा रहे ओ बढ़िया गेंद अप्डेक ये देखें क्या गेंद की थी वहाँ पर अप्डेक मनो थूरी देर के लिए तो ऐसा लगाओ कि गेंद आश्मीन ने की हो चार गेंदों में कितने चाहिए चौदा क्या आप बोलिंग कर रहे हैं अविना अश्माली जादुगर एक बड़ा शॉर्ट आएंगा तो मानकुली के जो समर्थक है वो थोड़ा सा जश्ने कम मनाएंगे निकल के मारा मिस्टाइम स्टोक और सॉफ्ट डिस्मिसल आउट होगे बैट्समेन परताब परकाश बगत तीन गेंदे चवदा रन हीट आउट और गेट आउट 40 प्लस से फाइनल में कौन सी टीम पहुची है काली का माता कालवार और मेरे कहल से दो कप की वीजेता टीम वही है दो की कारेवली है एक की सिद्धी बिना एक अंजूर है और न्यू फोटी में शायद ये छटा कप है तीन गेंदे चौदा रन ओ फिर आउप्रेक लग बग लग बग लग बग सौटा इरवा मन कुली ये कह रही है कि एला का भी हमारा और धमा का भी हमारा फाइनल के दरवाजे को खोलने की तैयारी दन्यवाद सिद्धिक सार तर प्रता पाटिल साहिवान चे मोटे बंदू रविंद्र पाटिल साहिवानी मीरिस्फोर्ट भरोडी संगानी जरे सामने और विजे संपधन केला तर त्याना 2,022 रुपई चे पारितोशिक दन्यवाद दो गेंदे और चेसिंग कंपल सरी दो गेंदों में तेरा रन एक गेंड डॉट के ही तो मानों बल्ले बास के हाथ में पुराना अजार का नोट रहेंगा सलारे बाबा टाइम पास नंका करूँ इचारन इचारन जिन्दगी खपली अबर भुमिल अले तबर सुकट कपली इस मर्दबाग इनको उड़ाया है और पीछे खिलारी आउट हो के बैट्समेन आप तो कोई भी एक मेरा सौटा इर्वा मनकोली को फाइनल में जाने से नहीं रोक सकती और पाँच अधार का इनाम लगबग जेब में गया है जिसे स्पॉंसर किया है गनेज दामधर माली चंदरकान दामधर माली और जैंता दामधर माली ने आपका भी विशेद दन्यवाद ऐसे दान्शूर लोग रहते हैं जो टीम में एक नहीं उर्जा पैदा करते हैं और तीनों भाई हैं और हमें हमारे तीन साइकल स्पॉंसर भी हैं विशेद दन्यवाद शेकर शाह की तरफ से एक हजार रुपया अगर ये विकेट लेते हैं तो बोल एक हजार वाँ पर्फेक्ट यॉरकर इला का भी हमारा धमा का भी हमारा कॉंग्राचुलेशन साउटा इर्वा मानकोली ए फाइनल में बहुती भी न्यू फॉर्टी प्लस केटेगरी से इस लेट कभीर निर्मल मेमोरियल कप में मैन अफ दे मैच कर दे मार पर इनली चर्ष भी हमारा मार वाँ दे मर दे मानकोष। एटन तान केचा अम्चे गड़े 40 प्लस सटी दोना कुलर अधि पॉंण सर के लिए मनद